चलो अब आगे बढ़ते हैं। देखो हमने प्रीवियस क्लास के अंदर ये चीज कर ली थी, y equal to a x square plus b x plus c के ग्राफ बनाए थे हमने टू कंडीशन के अंदर। वन केस तो लिया था जब a is greater than zero है तो ग्राफ ऐसे आया था, जिसकी वैल्यू इधर थी माइनस का b upon two a and minus का d upon four a। तो आपके पास में इस केस के अंदर फंक्शन की मिनिमम वैल्यू थी माइनस का d upon four ए और मैक्सिमम वैल्यू थी ऊपर इनफाइनाइट। ये हमने कर लिया था लास्ट क्लास के अंदर। ऐसे ही नंबर टू केस जब a is less than zero है तो उस केस के अंदर ग्राफ कुछ ऐसे बना था और वैल्यू थी minus b upon two a and minus का d upon four ए इस जगह पर। तो अगर हम इस फंक्शन की बात करते हैं, इस ग्राफ की बात करते हैं, तो यहां पर y की वैल्यू मैक्सिमम है माइनस का d upon four ए और मिनिमम है माइनस इनफाइनाइट, क्योंकि भाई नीचे इन्फिनिटी की तरफ ग्राफ जा रहा है। तो हमारे पास में बेसिकली हमने ये कंडीशन लिख ली थी। अब इस ग्राफ पे थोड़ा सा और पॉइंट्स के ऊपर कुछ ध्यान देते हैं। देखो फर्स्ट केस में मैं ये ले रहा हूं, मेरे पास में फर्स्ट केस बन रहा है when case number one, when discriminant is greater than zero, जब डिस्क्रिमिनेंट जीरो से बड़ा हो, डिस्क्रिमिनेंट जीरो से बड़ा होने का सीधा सा मीनिंग हो गया इक्वेशन के टू रूट्स आएंगे। जब भी डी जीरो से बड़ा हो तो इक्वेशन के टू रियल रूट्स आते हैं। Then we have two real roots of y equal to, या ये लिख दो of a x square plus b x plus c equal to zero, which are alpha and beta, जो अल्फा और बीटा होंगे। तो देखो हुआ क्या, आपके पास में नंबर वन केस अगर ए जीरो से बड़ा है तो ग्राफ तो आपको पता है ऐसे होगा। अब हमने बोल दिया ये टू रूट्स आएंगे। टू रूट्स का मतलब क्या है कि अगर आप ये ले रहे हो y is equal to a x square plus b x plus c which is equal to zero, अगर आप x की जगह पर अल्फा रख देते हो तो इसकी पूरे की वैल्यू जीरो आ जाती है।
अगर आप x की जगह पर, क्योंकि अल्फा और बीटा इसके रूट है, तो अगर आप x की जगह पर अल्फा पुट करते हो तो a alpha square plus b alpha plus c equal to zero आ जाता है। ये जीरो होने का मतलब है y zero हो जाता है, और y zero होता है x axis के ऊपर। मींस आपके पास अल्फा और बीटा ये जो टू रूट्स आ रहे हैं ये x axis के ऊपर वैल्यू है, मतलब x की वैल्यू है, और इस जगह पर y coordinate zero होगा। इस चीज को बहुत ध्यान से समझना। जब आप x को अल्फा पुट करोगे तो इक्वेशन हो जाएगी a alpha square plus b alpha plus c equal to zero. Means y की वैल्यू जीरो आ गई और y is equal to zero होता है x axis के ऊपर। तो आपके पास में इस जगह पर y coordinate zero हो जाएगा, और जब बीटा रखोगे तो भी सेम कंडीशन होगी, तो यहां पर भी y coordinate zero हो जाएगा। तो मींस आपके पास टू रूट्स आए and both roots are real different. अब रेशनल हो इरेशनल हो कोई फर्क नहीं पड़ता, बट आपको ग्राफिकली से यह समझना होगा कि एक्स एक्सेस को टू प्लेसेस पर कट कर देगा। अच्छा, अगर इसी केस में मान लो ऐसा पॉइंट आ जाए a is less than zero, तो ग्राफ कैसे बनेगा? तो ग्राफ कुछ ऐसे बनेगा, ये रहा x, ये रहा x dash. तो अब ये इस ग्राफ को x axis को इन टू पॉइंट्स पर कट करेगा, अल्फा और बीटा पर, पर ग्राफ का फेस नीचे की तरफ हो जाएगा, ग्राफ का फेस नीचे की तरफ हो जाएगा और इधर ग्राफ का फेस ऊपर की तरफ हो जाएगा। तो पहली चीज आपको यह ध्यान रखना है, जब कभी भी बोल दूं डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो है, इसका मतलब एक्स एक्सेस को टू डिफरेंट प्लेसेस पर ग्राफ को कट करेगा, क्योंकि टू डिफरेंट रूट्स होंगे। इस चीज को माइंड में परमानेंट सेट कर देना, ठीक है। इसी से ये रिजल्ट निकाला है, एक बार नोट कर लो। अच्छा, इसमें आप है ना एरो लगा देना, यहां पर एरो लगाना सिर्फ ये बता रहे हैं ऊपर भी जा रहा है ग्राफ, खत्म नहीं हुआ है। मतलब अगर आप एरो नहीं लगाते हो तो हम ये मान लेते हैं कि इतने में खत्म हो गया, जबकि ये खत्म नहीं होता है, ऊपर जाता रहता है। अच्छा, अब इसमें एक दो बातें और ले लेते हैं। देखो, अगर आप कोई भी x को नंबर दे रहे हो, आप x को जो नंबर पसंद है आपने वो पुट कर दिया, आपके पास में एक्सप्रेशन तो ये था y equal to a x square plus b x plus c, और आपके डिस्क्रिमिनेंट जो है वो जीरो से बड़ा है, मतलब टू रूट्स है। अब मैंने फर्स्ट केस ले लिया, जो मेरे पास x की वैल्यू है, या मैं जो नंबर ले रहा हूं वो x1 लूं, x2 लूं, x लूं, कुछ भी लूं, मैं नंबर को दोनों रूट्स के बीच में ले रहा हूं। अब समझना, when discriminant तो ग्रेटर देन जीरो ले ही लिया है, when x lies between both roots, अगर x की वैल्यू दोनों रूट्स के बीच में ले ली जाए तो देखो जब आप x को इधर लेते हो, अगर आपने x को इधर ले लिया, ग्राफ थोड़ा सा यूँ बना दिया शॉर्ट में, ये रहा अल्फा, ये रहा बीटा, x मैंने इन दोनों रूट्स के बीच में ले लिया, भले ये केस हो या ये केस हो, दोनों में से कोई भी केस हो जाए, x को मैंने यहां पर लिया है, अल्फा और बीटा ये रहे, ये रहा x, x, ये x डैश, ये रहा x, ये रहा x डैश। आप x पर कोई नंबर भी ले सकते हो, k ले सकते हो। जैसे आप x को दोनों रूट्स के बीच में लेते हो, अब देखो यहां पर a जीरो से बड़ा है, तो अगर आपने x को इधर लिया तो उसकी इमेज क्या आएगी, दिस वन, क्योंकि ग्राफ तो इधर बन रहा है अभी नीचे। तो एफ एक्स जो है इट इज नेगेटिव, मींस अगर a पॉजिटिव है तो एफ एक्स नेगेटिव होगा, means a and f x are of opposite sign. तो a और एफ एक्स का साइन अपोजिट हुआ, a पॉजिटिव है और मैंने नंबर को बीच में ले लिया दोनों रूट्स के, तो जो उसकी इमेज आएगी ना वो अपोजिट साइन की होगी, जो उसकी इमेज आएगी वो अपोजिट साइन की होगी। जैसे देखो हमने यहां पर इधर कोई भी नंबर ले लो अल्फा और बीटा के बीच में, तो उसकी जो इमेज आएगी वो नेगेटिव आ रही है, तो एफ एक्स जो होगा वो नेगेटिव हो जाएगा। ऐसे ही इधर ए मेरे पास में जीरो से स्मॉल है, मैंने एक्स यहां पर लिया तो अब इसके नीचे तो ग्राफ बन नहीं रहा, तो इसकी इमेज क्या आ रही है, यहां पर आ रही है, ये एफ एक्स आ रही है। अब देखो ए नेगेटिव है तो एफ एक्स ऊपर है, मीन्स एफ एक्स जीरो से बड़ा है, तो फिर से a and f x are of opposite sign. ये चीजें आपको ग्राफिकली समझ में आएगी, रटोगे तो कोई फायदा नहीं है, बस ग्राफ दिमाग में बैठा हो एक सेकंड के अंदर और देखो आंसर कैसे निकलता है। अभी मैंने ये कहा कि जब कभी भी d की वैल्यू जीरो से बड़ी है तो ग्राफ या तो ऐसे बनेगा या ऐसे बनेगा, टू डिफरेंट रूट्स होंगे अल्फा और बीटा। अगर x उसके बीच में ले लिया तो x की इमेज एफ एक्स आ जाएगी, तो देखो a नेगेटिव है तो एफ एक्स पॉजिटिव है, और अगर a पॉजिटिव है तो एफ एक्स नेगेटिव है। ठीक है, एक केस तो ये बना। वन मोर केस, एक और केस ले लेता हूं। D इधर भी जीरो ही ले रहा हूं, ग्रेटर देन जीरो ले रहा हूं मैं। अब इस बार मैंने लिखा था when x lies between both roots, अब मैं कह रहा हूं when d greater than 0 and x not lie between roots, या मैं ये भी वर्ड यूज ले सकता हूँ x lies other than, ये ठीक है, x not lie between the root, या ये भी बोल देते हैं x lies outside the roots, मतलब अल्फा और बीटा के बीच में नहीं है, उनके बाहर है। तो अब देखो मैंने पहली बारी में ले लिया first case a greater than zero है, ग्राफ तो ये बनेगा, ये रहा अल्फा, ये रहा बीटा, ग्राफ इस तरह से ऊपर जा रहा है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। अब मेरे पास में x root के बीच में नहीं है, बाहर है। अगर x इधर है तो उसकी इमेज कहाँ आएगी, fx positive. देखो a positive है तो fx भी पॉजिटिव है, और अगर x इधर है तो उसकी इमेज fx यहाँ पर भी पॉजिटिव है। x मतलब रूट के इधर लो या इधर लो, a अगर पॉजिटिव है तो fx भी positive, means a and fx are of same sign. A and fx दोनों का साइन सेम होगा। और अगर number 2 case a is less than 0 है तो ग्राफ कुछ ऐसा बन जाएगा। अब ये कंडीशन आ गई, ये रहा अल्फा और बीटा। अब इस बार ये x इधर है या फिर इधर लोगे तो देखो x इधर लेते हैं उसकी इमेज fx नीचे आ गई, इधर x लोगे तो भी इमेज fx downward direction में आएगी क्योंकि ग्राफ ही नीचे है। तो a negative है तो fx भी नेगेटिव है, तो इस केस के अंदर a और fx दोनों की वैल्यू सेम साइन की होगी। मींस दोबारा रिपीट करता हूँ, अगर डिस्क्रिमिनेंट जीरो से बड़ा है, आप ग्राफ बनाओगे या तो ऐसे बनेगा या ऐसे बनेगा, वो डिपेंड करेगा a का साइन पॉजिटिव है या नेगेटिव। तो अगर x को हम दोनों रूट्स के बीच में ले रहे हैं तो fx की वैल्यू a की वैल्यू से अपोजिट होगी। अगर a negative है तो fx positive होगा, और अगर a positive है तो fx negative होगा। बट अगर x को मैं नंबर जो ले रहा हूँ मैं दोनों रूट से इधर या इधर लेता हूँ तो a और fx के साइन हमेशा सेम होंगे। ठीक है, ये ओरल कैलकुलेशन आप बिना देखे बार-बार करना, ताकि आपको जब आप बैठे होते हो ना तो सोते हुए उठते ही एक बार दिमाग में चलना चाहिए y is equal to A x square plus B x plus C का ग्राफ कैसे बनेगा, तो सोचना a positive है तो ग्राफ ऐसे बनेगा, अब अगर a negative है तो ग्राफ ऐसे बनेगा। ये ओरल कैलकुलेशन। डिस्क्रिमिनेंट जीरो से बड़ा है तो दो जगहों पर काटेगा, डिस्क्रिमिनेंट जीरो से ग्रेटर है तो टू प्लेसेस पर काटेगा, these two places are alpha and beta. अब अगर x बीच में है तो a तो पॉजिटिव लिया तो fx negative हो जाएगा, अगर a आगे है तो fx भी पॉजिटिव हो जाएगा। ये चीजें ये दिमाग में होनी चाहिए, ठीक है, नोट डाउन।
देखो वन मोर पॉइंट, अगर आपके पास में नंबर 2 केस, एक तो था d greater than 0, number 2 point, when d is less than 0, discriminant 0 से छोटा है। अब देखो जैसे मैंने वर्ड यूज ले लिया ना, डिस्क्रिमिनेंट लेस देन 0 है, इसका मीनिंग श्योर है आपके पास में अगर ए 0 से बड़ा है ना तो ग्राफ कोई रूट्स रखेगा ही नहीं। अगर d less than 0 है तो कोई भी रियल रूट नहीं आएगा। रियल रूट नहीं आएगा का मतलब है एक्स एक्सिस को ग्राफ टच ही नहीं करेगा, तो ग्राफ क्या रहेगा, ओनली ऊपर ऊपर। या फिर अगर ऐसे बन गया ए लेस देन 0 है मान लो, तो ग्राफ ऐसे ऐसे जाएगा, मींस वो पॉइंट तो वही रहेगा, minus b upon two A minus D upon four A, इधर भी minus b upon two A minus D upon four A, लेकिन वो एक्स एक्सिस को टच ही नहीं करेगा। अब देखो मजे वाली बात, एक्स एक्सिस को ग्राफ ने टच ही नहीं किया, यानी कि हुआ क्या, ये ग्राफ इससे दूर है, उधर भी दूर है इधर भी दूर है। तो मैंने कहा ओके, अब मैं दुनिया का कोई भी पॉइंट रख दूं, मैं यहां पर एक्स को कोई भी वैल्यू दे दूं इस पूरी लाइन पर, उसकी जो इमेज आने वाली है वो ऊपर आएगी क्योंकि ग्राफ ऊपर है। तो अगर आप एक्स कहीं पर भी ले लेते हो जहां आपको चॉइस हो, मन हो, एफ एक्स जो होगा वो हमेशा ऊपर की तरफ होगा। मैं इतनी सारी लाइंस ले रहा हूं, ये इतनी सारी लेने की जरूरत नहीं है, ये तो मैं x one, x two, x three, x four सिर्फ समझाने के लिए ले रहा हूं। देखो इसकी इमेज भी ऊपर, इसकी इमेज भी ऊपर, इसकी इमेज भी ऊपर भी, इसकी इमेज भी ऊपर। तो ये पॉजिटिव है तो ये एफ एक्स सारे के सारे पॉजिटिव आ रहे हैं। Then A and F X always have same sign. तो ए और एफ एक्स का साइन हमेशा सेम होगा। कब? When d is less than 0 हो तो। अगर d की वैल्यू 0 से छोटी है तो a और एफ एक्स दोनों का साइन सेम होगा। देखो a positive है तो एफ एक्स भी पॉजिटिव है, a positive है तो एफ एक्स भी पॉजिटिव है। और जब a negative है तो आप यहां पर कोई भी नंबर ले लो, उसकी इमेज क्या आने वाली है, नीचे ही आएगी, ग्राफ नीचे है तो। तो अगर a negative है तो एफ एक्स भी क्या है, नेगेटिव। इधर देख लो, अगर a positive था तो एफ एक्स भी क्या आ रहा था, <coughs> पॉजिटिव। तो हमारे पास में इतनी सारी वैल्यू लिखने की जरूरत ही नहीं, सिर्फ समझाना था वो तो मुझे।
बाकी आप कहीं पर भी ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक्स आप इधर लिख लोगे ना तो उसकी इमेज ऊपर ही आएगी। तो इस रूल को याद रखना सबसे इंपॉर्टेंट रूल्स में से एक है कि अगर a greater than 0 है तो एफ एक्स भी ग्रेटर देन 0 होगा। डिस्क्रिमिनेंट 0 से छोटा ये तब की बात है। और अगर a negative है तो एफ एक्स भी नेगेटिव होगा, मींस a और एफ एक्स दोनों के साइन हमेशा सेम आएंगे। ठीक है, नोट डाउन। चलो थर्ड केस, थर्ड केस है when a is less than 0, uh, sorry, sorry, when discriminant equal to 0। आपने पढ़ा है जब डिस्क्रिमिनेंट 0 के इक्वल होता है ना, then both roots are same या इक्वल, दोनों के दोनों रूट सेम होते हैं, मतलब x की दोनों वैल्यू सेम आएगी। अब इसका मीनिंग क्या है? फर्स्ट केस ले रहा हूं, a greater than 0 है तो आपके पास जो ग्राफ होगा वो बनेगा तो ऐसे ही। अब ये x axis को टच कर देगा या बोल दो तो एक जगह पर इंटरसेक्ट कर देगा। अब देखो फर्स्ट केस हमने लिया था d 0 से छोटा है तो ये नहीं, d 0 से बड़ा है तो दो जगह पर काट गया था। जब d 0 से स्मॉल है तो काटा ही नहीं था, ऊपर चला गया। अब जब d equal to 0 है तो इस जगह पर काट देगा, तो दोनों रूट सेम होंगे। और आपको पता है यहां पर वैल्यू क्या होती है, minus b upon two a और माइनस का डी अपॉन फोर ए। अब समझो, क्योंकि मिनिमम पॉइंट पर तो हमेशा यही वैल्यू होती है, तो ये वाली वैल्यू 0 है, minus b upon two a zero है, और एक्स एक्सिस पर है इसलिए माइनस का d upon two four a, sorry minus का d upon four a zero है, तो डी वैसे ही जीरो हो गया। तो जो दोनों रूट आएंगे ना, बोथ रूट्स are same किसके या आर इक्वल किसके, माइनस का बी अपॉन टू ए। अगर आपको याद हो मैंने नेचर ऑफ रूट्स में ये वर्ड यूज लिया था, both roots are equal to minus का बी अपॉन टू ए, तो दोनों रूट ये होंगे। और ऐसे ही when a is less than 0 लेकिन डिस्क्रिमिनेंट 0 के इक्वल है तो ग्राफ ऐसे बन जाएगा और एक्स एक्सिस यहां पर इंटरसेक्ट कर देगी। <coughs> तो यहां पर क्या आ गया, minus b upon two a minus d upon four a. अब भैया माइनस का डी अपॉन फोर ए तो जीरो ही हो गया, तो इसको तो हटा दो ना यार।
इसको हटा दो, ये जीरो आ गया। तो कोई भी quadratic equation है जिसका डिस्क्रिमिनेंट जीरो हो जाए और ए पॉजिटिव है तो उसकी मिनिमम वैल्यू जीरो होगी, और डिस्क्रिमिनेंट जीरो है और ए नेगेटिव है तो उसकी मैक्सिमम वैल्यू जीरो होगी। तो आपको अभी तक बेसिकली हमने थ्री कंडीशन के ग्राफ पढ़े। जब डी जीरो से बड़ा है तो एक्स एक्सिस को दो प्लेसेस पर कट करेगा, टू प्लेसेस पर। डी जीरो से छोटा है तो ऊपर रहेगा, एक जगह पर भी नहीं काटेगा, और जब डी जीरो के इक्वल है तो इधर टच करेगा। Means both roots are minus b upon two a. इधर एक्स की दो वैल्यू आएगी, minus b upon two a, minus b upon two a. तो both roots are same, both roots are same. ठीक है, नोट डाउन। अब हम देखो ग्राफ को देखेंगे सिर्फ और बताएंगे, हेडिंग डाल देना sign of A B C and D. Expression मेरे पास में यही है, a x square plus b x plus c. इसमें ए बी सी और डी के साइन क्या होंगे? तो आप जब कभी भी ग्राफ का फेस देखो आप उससे आइडिया लगाओगे। पहले, पहले कुछ माइंड में चीजें सेट कर लेनी है, ठीक है। ग्राफ एक बनाता हूं मैं, उससे पता चलेगा क्या है। ये मेरे पास में ग्राफ बन रहा है, X, X dash, Y, Y dash. अब देखो ग्राफ सिर्फ इतना सा दिया हुआ है, पूछा है ए बी सी और डी के साइन क्या होंगे, मतलब पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, यही चेक करना है। तो देखो जैसे ही आप इसको देखते हो, इसका फेस ऊपर की तरफ है, जैसे इसका फेस ऊपर की तरफ देखा, पहली चीज तो ये क्लियर हो गई, a is greater than zero, number one point एकदम क्लियर, ए जीरो से बड़ा है। नंबर टू केस देखो, टू प्लेसेस पर कट कर रहा है एक्स एक्सिस को, इसका मतलब श्योर हो गया कि डी की वैल्यू भी ग्रेटर देन जीरो होनी पड़ेगी। When d is greater than 0, then we have two different roots. Third point, देखो आपको कभी भी c का साइन देखना है ना, तो बेस्ट तरीका होता है आप ये देखा करो, ये लाइन y axis को कहां इंटरसेक्ट कर रही है, ये लाइन y axis को कहां इंटरसेक्ट कर रही है। क्यों? क्योंकि जहां ये लाइन y axis को इंटरसेक्ट करेगी उधर x coordinate जीरो होगा। जैसे ही x coordinate को जीरो रखते हो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, तो y की वैल्यू किसके इक्वल आएगी? C के।
तो जैसे ही आपने x को जीरो रखा, y की वैल्यू c के इक्वल हो गई। अब इस पॉइंट पर x की वैल्यू जीरो है तो y की वैल्यू क्या आ रही है, c। तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या होते हैं हमेशा जीरो और c। ये परमानेंट है रूल, आप x को जीरो रखोगे तो y और c same होंगे। तो अब देखो x को जीरो रखते ही y की वैल्यू c आ गई और y तो ऊपर की तरफ है। It means इस जगह पर c भी ग्रेटर देन जीरो हो गया। Third point, a greater than zero, d greater than zero, c greater than zero. अब बचा कौन, मैंने a निकाल दिया, c निकाल दिया, d निकाल दिया, b बाकी है। B का साइन कैसे पता करें? आपको पता है इस जगह के ऊपर x coordinate होता है minus b upon two a and minus d upon four a, y coordinate. अभी समझना है, ये माइनस का b upon two a x coordinate है, इसका मतलब ये वाली वैल्यू है माइनस का b upon two a और x coordinate is, y coordinate इस जगह पर जीरो हो जाता है। यहां पर x coordinate minus का b by two ए है और देखो तो इधर x axis क्या होता है हमेशा पॉजिटिव, तो जैसे इधर x axis हमेशा पॉजिटिव हुआ, माइनस का b upon two ए भी ग्रेटर देन जीरो हो गया। अब माइनस को हटाने के लिए क्या करोगे, दोनों साइड में माइनस से मल्टीप्लाई कर दो। जैसे ही माइनस से मल्टीप्लाई करी, b upon two a less than zero हो गया, b upon two a zero से छोटा हुआ। अब देखो आपको पता है a positive number है, अपॉन वाला नंबर पॉजिटिव है, तो इसलिए आप इसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हो। जब भी अपॉन में पॉजिटिव हो आप उसे उस तरफ मल्टीप्लाई कर सकते हो। नेगेटिव होगा तो मत कर देना, और कर दोगे तो इनइक्वालिटी का साइन वापस चेंज हो जाएगा। तो आपके पास में अगर a positive है तो आप इसे जीरो की तरफ मल्टीप्लाई कर दो तो b less than zero आ गया। तो आप इससे फोर्थ पॉइंट ले सकते हो, b is less than zero. और मान लो ऐसे दिमाग में ना बैठे तो ये देखो a positive है और इन दोनों का डिवीजन लेस देन जीरो आ रहा है, तो श्योर है b को नेगेटिव होना पड़ेगा, सो b is negative. ठीक है, नोट डाउन। चलो वन मोर ग्राफ। इस पर ग्राफ कुछ ऐसे बना हुआ है।
ये ग्राफ है और मुझसे पूछा है ए बी सी और डी की वैल्यू बताओ, पॉजिटिव नेगेटिव, सिर्फ साइन बताने। तो सबसे पहली चीज मैंने देखा एक्स एक्सेस को नहीं, फेस नीचे की तरफ है। जैसे ही फेस डाउनवर्ड डायरेक्शन में दिखा, मैंने सीधा ही बोल दिया भैया ए जो है वो नेगेटिव होगा। पहला काम हो गया। सेकंड केस, ए के बाद में हमें वैल्यू निकालनी है डी की। तो देखो टू डिफरेंट रूट्स है, इसलिए discriminant should be greater than zero. Number third case, A निकल गया, डी निकल गया। आप इस ग्राफ में देखो वाई एक्सिस को कहां पर कट किया, X, X dash, Y, Y dash, यहां पर ऊपर की तरफ इंटरसेक्ट किया है, तो श्योर हो गया सी जो है ग्रेटर देन जीरो होगा। अब बचा कौन, बी का साइन, तो यहां देखना माइनस का बी बाई टू ए और माइनस का डी अपॉन फोर ए। तो सीधी चीज x की वैल्यू माइनस का बी अपॉन टू ए और इधर y zero होगा। अब हमने देखा fourth case, minus b upon two a negative side में है तो लेस देन जीरो है। Minus b upon two a negative है, माइनस को हटाते ही माइनस की मल्टीप्लाई करो तो b upon two a greater than zero आ गया। अब जैसे ही <coughs> b upon two a greater than zero है, हमने देखा ए का साइन क्या है, तो ए नेगेटिव है। तो ए जब नेगेटिव है तो अगर आप ए को क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, उस, उस तरफ ले जाओगे तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज हो जाएगा, तो उससे आ जाएगा b is less than zero, b is less than zero. ये भी साइन मिल गया हमें, b की वैल्यू भी। तो a less than zero, d greater than zero, c greater than zero, but b less than zero. और अगर ऐसे समझ में ना आए तो आप ये भी कर सकते हो, भाई b upon two a positive है, इसका मतलब a और b दोनों का साइन सेम होगा, तो a क्या है, नेगेटिव, तो b भी क्या होगा, नेगेटिव। तो देखते ही पता चल गया, ठीक है। तो जैसे ग्राफ दिखे आपको A B C D सबके साइन पता चल जाते हैं। अभी एक और बनाते हैं, ठीक है, ये तो सेकंड बना लिया, और भी ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। चलो next one more, number third case, कुछ भी मन से ग्राफ प्लॉट कर सकते हैं। ये गया इस तरह से और ग्राफ जा रहा है ऐसे, लाइक that. आपको फिर से ए बी सी और डी के साइन बताने हैं, करो खुद ट्राई पहले और फिर मैं आंसर निकालूंगा, आप लोग मैच करना।
चलो देखते हैं, अब हम मैच करते हैं। सबसे पहला वर्क, जैसे ही आपने ये रहा x, x dash, y, y dash, सबसे पहले साइन फेस नीचे की तरफ है तो number one a is less than zero. Number two discriminant की बात करते हैं, देखो इसने एक्स एक्सिस को टच ही नहीं करा, इंटरसेक्ट नहीं किया, दूर से चली गई, तो डिस्क्रिमिनेंट भी लेस देन जीरो होगा क्योंकि कोई भी रूट्स आएगा ही नहीं। नंबर थर्ड केस, सी की वैल्यू, ये वाई एक्सिस को जहां पर इंटरसेक्ट करता है ना, अब वो देखा करो भाई, नीचे की तरफ इंटरसेक्ट किया तो सी भी less than zero. And number four, b का साइन देखना है, तो देखो हमें पता है माइनस का b upon two a minus d upon four a, minus का बी अपॉन टू ए इधर है तो minus b upon two a negative है, means b upon two a positive है। B upon two a positive होने का मतलब है ए नेगेटिव है, क्रॉस मल्टीप्लाई करते ही लेस देन जीरो दे देगा। या यूं देख लो, अगर ए नेगेटिव है तो टू नंबरों का डिवीजन जीरो से ग्रेटर है तो बी और ए दोनों को सेम साइन का होना चाहिए, तो बी भी क्या होगा, नेगेटिव, तो ए और बी दोनों ही नेगेटिव हो गए। I think आप लोगों के भी यही आंसर आए होंगे, ठीक है, नोट डाउन, मैच कर लिया होगा, अगर सही आया तो वेरी गुड, नहीं आया तो इसका वन लास्ट करते हैं, आप उसमें आंसर मैच करना। चलो इस टाइप का लास्ट ले रहे हैं हम, ग्राफ बना दिया हमने कुछ इस तरह से, ठीक है, इतना सा। अब इसमें पूछा है ए बी सी और डी के साइन क्या होंगे, करो आप। चलो अब अपने आंसर्स को मैच करो। देखो सबसे पहली चीज फेस डाउनवर्ड डायरेक्शन में, इसलिए a is less than zero. Number two discriminant, ये इसको टच कर रहा है एक्स एक्सिस को, इसका मतलब टू रूट्स डिफरेंट तो नहीं है, सेम रूट है, so discriminant is equal to zero. Number three, आपके पास में ये इसको देखो, ये ऐसा नहीं मान लेना कि इसके यहां से चला जाएगा, ये इसे इंटरसेक्ट करेगा और जैसे ही आगे जाकर करेगा तो है तो नीचे की तरफ ही, so c is less than zero. अब बचता कौन है यहां पर, माइनस का बी बाई टू ए और जीरो। सो Minus b by two a is less than zero, so we can say b upon two a greater than zero. Again a तो हमारे पास में क्या नेगेटिव है, तो b upon two a greater than zero है। अब नेगेटिव नंबर को क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज हो जाता है, so b is less than zero. और नहीं तो वैसे भी देख सकते हैं ये नेगेटिव है तो इसको भी नेगेटिव होना पड़ेगा, तभी दोनों का रेशियो ग्रेटर देन जीरो आएगा। ठीक है, तो केसेस बड़े सिंपल हैं, एकदम इजी है समझना, बस प्रॉब्लम वहां पर आएगी जब आप इनका रिवीजन नहीं करोगे। ऑरली बैठे बैठे रिवीजन कर लिया करो, एक बार मन से कहीं पर भी बैठे हो, एक ग्राफ ही तो बनाना है, लाइन खींच लो दो, कोई पेपर हाथ में मिल जाए वहीं पर ही ग्राफ बना लो और कर लो, नहीं तो दिमाग से दीवार पर ही एक ग्राफ बना लो ना यार बैठे बैठे। अगर आईआईटीएन बनना है तो ऐसे सोचना स्टार्ट करो, चलते फिरते, अ, ऑब्जेक्ट्स के अंदर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स को ढूंढा करो, तो जाकर के चीजें तैयार होंगी। ठीक है, कर लो इसे नोट।